साल 2023 में Howrah में एक विवाद हुआ था, जिसे रामनवमी विवाद कहा गया। इस मामले में एनआईए को मिली बहुत बड़ी सफलता। एनआईए की टीम ने 36 नंबर वार्ड के तृणमूल कांग्रेस के वार्ड प्रेसिडेंट शमीम अहमद बड़े समेत 11 लोगों को हिरासत में लिया। उनको एनआईए ने गिरफ्तार कर उनसे पूछताछ जारी कर दी है। इस मामले ने Howrah में बड़ी चर्चा बिखेरी है।
देखिए, हिंदू धर्म के लोग रामनवमी को बहुत बढ़ चढ़ करके मनाते हैं और यहाँ पर एक संस्था द्वारा हमेशा
इस मामले में आया एक विशेष व्यक्ति का प्रेस कॉन्फ्रेंस। आइए देखते हैं उन्होंने क्या कुछ कहा अपने इस वक्तव्य में।
क्षेत्र है क्या
देखिए, हिंदू धर्म के लोग रामनवमी को बहुत बढ़ चढ़ करके मनाते हैं और यहाँ पर एक संस्था द्वारा हमेशा इस तरह का कार्यक्रम होता है। रास्ते में लोग पानी, मीठा, फूल का व्यवस्था करते हैं, रामनवमी का पूरा जुलूस आता है। लेकिन विगत तीन चार बार से जब भी उस एरिया से ये जुलूस आता है तो कोई न कोई घटना वहाँ के उन्मादी लोग करते ही करते हैं। ये उपद्रवी लोगों को पश्चिम बंगाल सरकार की जो पुलिस है ये जानती है, क्योंकि इसके पहले जो सीपी साहब थे वो भली बात जानते थे और वो व्यवस्था भी किए। लास्ट में हम लोगों को बोले कि हम लोग तो करते हैं, क्या करें। तो जब भी हिंदुओं का जुलूस जाता है तो इस तरह की घटना यहाँ पर घटती है। लेकिन दूसरी तरफ आप देखिएगा, जब दूसरे धर्म का जुलूस जाता है तो हिंदुओं द्वारा सहयोग किया जाता है। तो बड़े दुर्भाग्य की बात है कि यहाँ पुलिस प्रशासन के जानकारी में है, ये घटना दो तीन बार रामनवमी के जुलूस में घट चुकी है, उसके बाद भी ये राज्य की पुलिस और ये shibpur थाने की पुलिस एक्टिव नहीं रहती है। लोग अपने छत पर ईंट रखते हैं, चलाते हैं, मारते हैं, गाड़ी तोड़ते हैं, जलाते हैं, लेकिन राज्य सरकार निर्दोष लोगों को पकड़ करके उस केस में जेल में डाली। ये बहुत अच्छी खबर है कि एनआईए को ये केस मिला और एनआईए अपराधियों को पकड़ी है। और मैं तो दिल से चाहता हूँ कि एनआईए और गहराई से इसमें जाए और जो लोग भी इसमें जुड़े हैं, जो हिंदू मुस्लिम एकता को हमेशा भंग करना चाहते हैं, भय की राजनीति दिखाते हैं और इसमें प्रशासन के द्वारा उनके ऊपर कुछ नहीं किया जाता है, ऐसे लोगों को एनआईए और arrest करे और इनके लिए सख्त से सख्त दंड की व्यवस्था करे। पूरा हिंदू समाज इसको लेकर के बहुत खुश है कि कम से कम अब हम अपना त्यौहार मनाएँगे तो कोई भी उपद्रवी हमको बाधित नहीं कर पाएगा।
सर ये एक साल बाद हिंसा के ये जो एनआईए arrest किया तो कहीं ना कहीं राज्य पुलिस की गाफलती थी।
देखिए, राज्य पुलिस यहाँ निष्क्रिय है। जहाँ पर माइनॉरिटी की बात आती है, राज्य पुलिस का जितना भी बड़ा अधिकारी हो, वो बहुत सख्ते में आ जाता है। उनके लिए उनके पास कोई कानून नहीं है। अगर राज्य सरकार सख्त रहती तो ये तीसरी या चौथी बार रामनवमी पर घटना नहीं घटती। और पुरानी घटनाओं से सीख भी ये लोग नहीं लिए। पुरानी घटनाओं से अगर सीख लिए होते तो फिर भी ये इस घटने को बचा सकते थे। ये बार बार जो हो रहा है तो इसके मतलब पुलिस क्या यहाँ पर ट्रेनिंग ले रही है? तो ये इन लोगों के लिए यहाँ पर राज्य पुलिस जो है, इसके ऊपर लोगों का विश्वास पूरा उठ चुका है। और एनआईए जैसी संस्था, सीबीआई जैसी संस्था आज पूरे बंगाल में आप देखिए, पूरे बंगाल में जितना हर जगह पैसा पकड़ा जा रहा है, संदेश खाली की घटना, ये घटनाएँ प्रमाणित करती हैं कि किसी एक वर्ग को आप बढ़ावा दे रहे हैं केवल वोट बैंक की राजनीति के लिए। लेकिन अब बंगाल इसको सहन नहीं करेगा और इसका जो भी इसमें शामिल हैं उनको कड़ी से कड़ी दंड की व्यवस्था हो, यही हम लोग चाहते हैं।
तो इस बार क्या चुनाव निष्पक्ष हो पाएगी?
देखिए, चुनाव निष्पक्ष करवाना तो केंद्र सरकार और राज्य सरकार दोनों का काम है। चूंकि अब निर्वाचन कमीशन के आहते में ये चुनाव आ चुका है, तो इस बार कम से कम हम लोगों को जो लग रहा है कि इस बार सभी मतदाता हर मतदान केंद्र में जाकर के अपना वोट दे पाएंगे और वोट के माध्यम से ही बंगाल का बदलाव होगा।
Thank you.